For more Bollywood gossips, hit the bell icon and never miss an update from Moviez Adda. Salman Khan वाकई में एक असली एंटरटेनर है और वो इकलौते होस्ट हैं जिन्होंने controversial reality show Bigg Boss को एक सीजन से ज्यादा होस्ट किया है। उनकी हैवी फी के चलते भी मेकर्स हमेशा उन्हें शो पर वापस ले ही आते हैं और इसका कारण है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और प्योर एंटरटेनमेंट। इनफैक्ट उनका weekend ka vaar सेगमेंट पूरे हफ्ते का हाईलाइट होता है और इस बार भी उनके सेगमेंट में कई टैलेंटेड टेलीविजन स्टार्स आए थे। मगर ये क्या, टीवी एक्ट्रेस सुरभि ज्योति और अनीता हसनंदानी ने अपने हाथ में वरमाला ली और सलमान से शादी के लिए हाथ मांगा। अब इन दोनों ब्यूटीज को सलमान के स्वयंवर में देखकर सलमान ने भी उनसे उनकी उम्र पूछ ही ली, जिस पर सुरभि ज्योति ने कहा कि वो 1000 साल की है। वहीं अनीता ने कहा कि वो सिर्फ 780 साल की है। अब ये तो वाकई में एक अमेजिंग और हिलेरियस सीन था, है ना? सलमान खान और उनके फैंडम की कोई लिमिट नहीं है। इनफैक्ट उनका फैंडम आसमान को छू रहा है। नो वंडर यहाँ हम उन्हें एक लीडिंग एयरलाइंस की एयर होस्टेस के साथ पोज करते देख सकते हैं। ये प्यारी सी वायु सुंदरी सलमान खान की बहुत बड़ी फैन है और ऐसे में जब उन्होंने सलमान को अपनी फ्लाइट में देखा तो वो खुद को रोक नहीं पाई और उन्हें पिक्स के लिए रिक्वेस्ट किया। हालांकि तब सुबह के 5 बज रहे थे। सलमान ने इस रिक्वेस्ट को एक्सेप्ट कर लिया और ऐसे में हम लाए हैं सलमान और उनके फैन की कुछ डिलाइटफुल पिक्स। वर्क फ्रंट पर सलमान इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म भारत की शूटिंग में काफी बिजी हैं और फिर वो controversial reality show Bigg Boss 12 के ग्रैंड फिनाले की तैयारी में भी बिजी हैं। तो आप उन्हें अपनी एयर होस्टेस फैन के साथ पोज करते देखकर हम तो अपनी मुस्कान रोक ही नहीं सकते हैं। और आप?
गाइस, सृष्टि रोग जो है वो फाइनली घर से बाहर आ चुकी हैं, इविक्ट हो चुकी हैं कल के एपिसोड में। और घर से बाहर आते ही सबसे बड़ा खुलासा सृष्टि ने ये किया है कि उन्हें नहीं लगता कि उनका इविक्शन घर से होना चाहिए था। जी हाँ, सृष्टि ने साफ साफ कहा है अपने इंटरव्यू में कि उन्हें नहीं लगता कि उनका इविक्शन होना चाहिए था। उसके बजाय उन्हें लगता है कि घर में और भी वीकर कंटेस्टेंट्स थे, जैसे कि उन्होंने कहा जसलीन का नाम लिया, उन्होंने मेघा धाड़े का नाम लिया कि जिस तरीके से मेघा बिहेव कर रही थी उन्हें सजा के तौर पर ही सही पर इविक्ट किया जाना था।
जिस तरह से शिवाशीष की बदतमीजी पर उन्हें निकाला गया, साथ ही साथ उन्होंने सोमी का नाम लिया। हालांकि सोमी उनकी काफी अच्छी दोस्त रही थी घर में, लेकिन सोमी के नाम लेकर भी उन्होंने ये कहा कि सोमी का भी इविक्शन एटलीस्ट मुझे समझ में आता। और सबसे बड़ा शॉकिंग सुनना ये था कि उन्होंने कहा to some extent even Rohit का भी नाम उन्होंने लिया। उन्हें लगता है कि शायद रोहित को भी इविक्ट होना चाहिए था सृष्टि से पहले। तो कहीं ना कहीं सृष्टि को ये साफ दिख रहा है कि उनका इविक्शन उनके फैंस को नहीं पसंद आया। और साथ ही साथ सृष्टि ये भी कह रही थी कि उनके फैंस काफी डिसअपॉइंटेड हैं, वो काफी डिसअपॉइंटेड है अपने खुद के इविक्शन से, उन्हें काफी बुरा लग रहा है। लेकिन उन्हें एक्सपेक्टेड था कि शायद रोहित या जसलीन में से कोई एक जा सकता है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और सृष्टि का इविक्शन हो गया। तो दोस्तों इस चीज पर आपका क्या कहना है? घर के अंदर सृष्टि काफी कह रही थी कि रोहित उनके दोस्त है, लेकिन घर से बाहर आते ही उन्होंने कभी गेम के अंदर उन्होंने ये नहीं कहा कि रोहित वीक कंटेस्टेंट है, लेकिन बाहर आते ही सृष्टि ने ये स्टेटमेंट दे दिया कि रोहित को घर से बाहर होना चाहिए था। सो दोस्तों ये या तो ये डबल स्टैंडर्ड्स है या फिर सृष्टि घर के अंदर फेक कर रही थी और बाहर आकर उन्हें अब ऐसा लग रहा है कि रोहित डेफिनेटली डिजर्व करते हैं बाहर आना, उनसे बेटर I guess deserve करते हैं। सो इस चीज पर आपकी क्या राय है, प्लीज मुझे कॉमेंट्स करके डेफिनेटली अपने आंसर्स बताइए।
सलमान खान का weekend ka vaar सेगमेंट वाकई में काफी खास होता है और इस बार भी ऐसा ही हुआ जब टेलीविजन दुनिया के सितारे इस शो पर आए। जी हाँ, बिग बॉस के इतिहास में पहली बार हमने स्टेज पर सलमान का स्वयंवर देखा और अब हम उन्हें नागिन 3 की टीम के साथ पोस्ट करते देख सकते हैं। स्टेज पर इन सितारों ने तो चार चांद भी लगा दिए, मगर साथ ही सलमान ने भी उनके साथ नागिन डांस करके सभी को मौनी रॉय की याद दिला दी, जिन्हें सब छोटे पर्दे की नागिन बुलाते थे। नागिन ने इस शो को करने के बाद फिल्म गोल्ड के साथ बॉलीवुड में डेब्यू किया था। तो जब तक हम मौनी को इस शो में मिस करें, आप भी सलमान और नागिन 3 की टीम के इन अमेजिंग पिक्स पर अपने कमेंट्स हमारे साथ शेयर करें। सलमान खान वाकई में एक असली एंटरटेनर हैं और वो एक इकलौते ऐसे होस्ट हैं जिन्होंने controversial reality show Bigg Boss को एक सीजन से ज्यादा होस्ट किया है। उनकी हैवी फी के चलते भी मेकर्स हमेशा उन्हें शो पर वापस ले ही लेते हैं और इसका कारण है एंटरटेनमेंट, एंटरटेनमेंट और प्योर एंटरटेनमेंट। इस बार उनके शो के weekend ka vaar सेगमेंट में कई सारे टेलीविजन स्टार्स मेहमान बनकर आए और इन्हीं में से एक थी डिलाइटफुल ब्यूटी अनीता हसनंदानी, जिन्होंने शो पर कुछ अमेजिंग परफॉर्मेंसेस से किया हमें एंटरटेन। यहाँ हम इन दोनों स्टार्स को सेल्फी के लिए पोस्ट करता देख सकते हैं और इस पिक को देखने के बाद हमें ऐसी कई और पिक्स का इंतजार रहेगा, है ना?
प्रियंका चोपड़ा ने जब शूटिंग शुरू होने के कुछ ही दिन पहले सलमान खान की फिल्म भारत से किनारा कर दिया तो सभी को लगा कि ये फिल्म अब स्टैंड स्टिल पर आ जाएगी और शूटिंग स्केड्यूल पर इसका बुरा असर पड़ेगा। मगर फिर सलमान खान की टाइग्रेस कटरीना कैफ ने ऐन वक्त पर इस रोल को एक्सेप्ट कर लिया और प्रियंका की जगह ले ली। अब इस नोबल जेस्चर से सभी काफी खुश हुए और सल्लू कैट फैंस के लिए तो ये किसी डबल वैमी से कम नहीं था, क्योंकि ये दोनों स्टार्स एक बार फिर टाइगर जिंदा है के बाद वापस आ रहे थे। फिल्म टाइगर जिंदा है की बात करें तो हमने इन दोनों स्टार्स की अमेजिंग केमिस्ट्री उनके दिल दिया गल्ला गाने में बखूबी देखी और ये गाना किसी लव एंथम से कम नहीं था। ऐसे में मेकर्स ने सभी लव स्ट्रक फैंस को एक और रॉकिंग लव सॉन्ग देने का फैसला किया है। तो यहाँ हम देख सकते हैं कि ब्यूटीफुल डीवा कैट दिल्ली आ चुकी हैं, जहां वो अपनी आने वाली फिल्म भारत के लिए करने वाली हैं एक रोमांटिक सॉन्ग शूट। और अब जो हमें इस बात की भनक हो चुकी है, हम एक बार फिर सल्लू कैट की इम्पेकेबल केमिस्ट्री और मैजिक को इस गाने में ढूंढ रहे हैं। तो क्या आप भी स्पेशल रोमांटिक ट्रैक को लेकर एक्साइटेड हैं? हमें जरूर बताएं। सलमान खान अरुणाचल प्रदेश के टूरिज्म एम्बेसडर हैं और इसलिए जब उन्हें स्टेट में होने वाले मेचुका एडवेंचर फेस्टिवल के बारे में पता चला तो उन्होंने तुरंत पंजाब में चल रही अपनी फिल्म की शूटिंग से ब्रेक लिया और अपने स्टेट के सपोर्ट में निकल पड़े। दबंग खान की कुछ पिक्स, जहां वो चीफ मिनिस्टर पेमा खंडू और minister of state for home affairs Kiren Rijiju के साथ साइकिल चला रहे हैं, वायरल हो गई है। सलमान ने न सिर्फ इस इवेंट को अटेंड किया बल्कि प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन के लिए भी रुक गए। और फिर हमें ये भी पता चला कि इंडस्ट्री के सुल्तान ने मेचुका एडवेंचर फेस्टिवल के लिए किए 22 लाख रुपए डोनेट। अब इस जेस्चर ने तो हमारा दिल ही छू लिया है। वर्क फ्रंट पर सलमान इन दिनों अपनी आने वाली फिल्म भारत की शूटिंग में बिजी हैं, जहां वो एक मल्टीपल एज कैरेक्टर में नजर आएंगे। तो इतने बिजी स्केड्यूल के होते हुए भी जिस तरह से वो अरुणाचल प्रदेश के टूरिज्म को बूस्ट कर रहे थे, ये देखकर हम तो काफी प्राउड फील कर रहे हैं। और आप?